Okay, moving into the next question देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 15 आपसे क्या पूछा गया है, the coefficient of the mutual conductance G M to triode valve कितना होता है। तो सिंपल से आपका डेफिनेशन फॉर्मूले के ऊपर क्वेश्चन पूछा गया है। जो आपका डेफिनेशन होता है म्यूचुअल इंडक्टेंस का, जो म्यूचुअल इंडक्टेंस होता है वो करंट अपॉन में वोल्टेज होता है। ओके, सो आपका ऑप्शन नंबर 1 क्लियर हो जाएगा। जो आपका, अ, म्यूचुअल कंडक्टेंस है वो change in current and upon में चेंज इन वोल्टेज के इक्वल होता है। अ, उसके अलावा देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर 16 आपसे पूछा गया which of the following is the essential for the rectifier circuit. तो आपको पता है कि रेक्टिफायर सर्किट के अंदर अपन डायोड को यूज में लेते हैं basically, right. Half wave rectifier है then अपन वन डायोड यूज में लेंगे, फुल वेव रेक्टिफायर है then अपन टू डायोड यूज में लेंगे। तो सिंपल सा क्वेश्चन आपका रेक्टिफायर से पूछा गया है कि रेक्टिफायर के अंदर अपन डायोड को यूज में लेते हैं। Moving into the next one, essential component इसका डायोड होता है। Moving into the question number 17 देखिएगा, to make a P type semiconductor, आपको पी टाइप का सेमीकंडक्टर बनाना है from a pure germanium, the impurity to be added will be. So important question है, सेमीकंडक्टर किससे क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, राइट। तो सेमीकंडक्टर से आपसे क्वेश्चन पूछा गया है और सेमीकंडक्टर के अंदर पी टाइप से क्वेश्चन पूछा गया है। तो एग्जाम, नेक्स्ट एग्जाम के अंदर आपसे पी टाइप, तो ध्यान रखिएगा एन टाइप से भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। एन टाइप का जो मटेरियल बनाने के लिए किसकी डोपिंग की जाती है, पी टाइप का मटेरियल बनाने के लिए किसकी डोपिंग की जाती है, राइट। तो ये ध्यान में रखिएगा कि पी टाइप का जो, अ, आपको डोपिंग की जाती है वो एल्यूमिनियम की वजह से की जाती है। तो ये आंसर इसका ऑप्शन नंबर 4 इसका आंसर हो जाएगा, एल्यूमिनियम की वजह से किया जाता है। फॉस्फोरस की डोपिंग जो होती है वो एन टाइप मटेरियल के लिए की जाती है। तो these are the some basic concepts, can remember that. उसके अलावा देखिएगा क्वेश्चन नंबर 18 आपसे क्या पूछा गया है, the gradient of characteristics curve of a vacuum tube diode. Vacuum tube diode से क्वेश्चन पूछा गया है और आपको बोला गया है कि जो ग्रेडियंट है ऑफ ए कैरेक्टरिस्टिक्स कर्व जो है वैक्यूम ट्यूब डायोड का, उसका ग्रेडियंट आपको गिवन है कितना है, एंड आपसे पूछा गया इसका प्लेट का रेजिस्टेंस कितना होगा। ओके, सो आपको बेसिक सा कंसेप्ट ध्यान में रखना है कि जो प्लेट का जो रेजिस्टेंस होता है वो ग्रेडियंट के इनवर्सली इक्वल होता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो ये अगर आपको फॉर्मूला ध्यान में है आप इजीली कैलकुलेट कर सकते हो। आपको एम that mean slope आपको गिवन है, कैरेक्टरिस्टिक्स ग्रेडियंट आपको गिवन है और आपसे रेजिस्टेंस पूछा गया है। तो सिंपल सा फॉर्मूला यूज करके आप फाइंड आउट कर सकते हो इसको। उसके बाद में देखिएगा क्वेश्चन नंबर 19 क्या पूछा गया आपसे, which series of hydrogen spectra is obtained when electron jump from an orbit characterized by principal quantum number 2 3 4 infinity से 1 में जब ट्रांजिशन होता है तो वो कौन सा, अ, सीरीज फॉर्म करता है। तो ये ऐसा क्वेश्चन आपसे पहले भी पूछा गया है, तो इंपॉर्टेंट है आपके नेक्स्ट एग्जाम के अंदर बोर मॉडल से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो बोर मॉडल्स को आपको अच्छे से कवर करना पड़ेगा और बोर मॉडल के अंदर भी Lyman, Balmer, Paschen, Brackett, Pfund series से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ये फॉर्मूले को आप ध्यान में रखिएगा, 1 upon lambda equals to R, जहाँ पे आर जो है आपका रिडबर्ग कांस्टेंट है, 1 अपॉन और लाइमन सीरीज की बात कर रहे हैं तो 1 एंड then transition होगा वो 1 के अंदर होगा, कहाँ से हो सकता है 2 3 4 अप टू इन्फिनिटी तक ट्रांजिशन हो सकता है। तो जो इसका आंसर होगा वो लाइमन सीरीज हो जाएगा। Okay, moving into the next question देखिएगा क्या है।
Okay, question number twenty की बात करते हैं अपन। The threshold wavelength of sodium metal is, आपको सोडियम मेटल की थ्रेशोल्ड वेवलेंथ गिवन है और आपसे इसका वर्क फंक्शन पूछा गया। तो आपको सिंपल सा पता है कि जो वर्क फंक्शन के लिए जो फॉर्मूला होता है वो work function equals to H nu naught होता है, जहां पे न्यू नोड जो है वो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी होता है। आपको क्वेश्चन के अंदर थ्रेशोल्ड वेवलेंथ दिया हुआ है, तो सबसे पहले आपको थ्रेशोल्ड वेवलेंथ से थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी फाइंड आउट करना पड़ेगा एंड then threshold frequency की वैल्यू आप यहाँ पे रखोगे तो वर्क फंक्शन निकल के आ जाएगा। या फिर आप डायरेक्ट फॉर्मूला यूज कर सकते हो H C upon lambda zero work function के लिए, तो यहाँ से भी आप वैल्यू निकाल सकते हो। Moving into the next question, question number twenty one देखिएगा क्या पूछा गया है। Helmholtz coil are design to produce. Helmholtz जो कॉइल होती है वो क्या प्रोड्यूस करने के लिए डिजाइन किया जाता है, तो ध्यान रखिएगा हेल्महोल्ट्ज जो कॉइल होता है उसको यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड को प्रोड्यूस करने के लिए काम में लिया जाता है। तो इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड। ओके, उसके बाद देखिएगा which one of the following can be used to make the magnet. Magnet को बनाने के लिए इनमें से किनको यूज में लिया जाता है, तो ध्यान में रखिएगा to make a magnet ferromagnetic material is used. Okay, तो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल को यूज में लिया जाता है टू मेक ए मैग्नेट। उसके अलावा देखिएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपसे पूछा गया the magnetic susceptibility of an ideal diamagnetic material. जो डायामैग्नेटिक मटेरियल है और जो भी आइडियल डायामैग्नेटिक मटेरियल है उसके लिए ससेप्टिबिलिटी की वैल्यू कितनी होती है, तो ध्यान रखिएगा आइडियल डायामैग्नेटिक मटेरियल के लिए ससेप्टिबिलिटी माइनस वन होती है। इसी क्वेश्चन के जैसा और क्या क्या क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि जो ससेप्टिबिलिटी है वो पैरामैग्नेटिक मटेरियल के लिए कितना होता है, फेरोमैग्नेटिक मटेरियल के लिए कितना होता है, टेम्परेचर पे डिपेंडेंसी कैसा होता है डायामैग्नेटिक में, फेरोमैग्नेटिक में, राइट। तो these type of question can be asked in your examinations, तो आप इनको कवर कीजिएगा। उसके अलावा देखिए क्वेश्चन नंबर 24 आपसे क्या पूछा गया है, the magnetic moment of an electric of an electron circulating in the first orbit of hydrogen atom is called. Okay, तो आपसे क्वेश्चन पूछा गया है जो मैग्नेटिक मोमेंट है ऑफ एन इलेक्ट्रॉन जो कि सर्कुलेटिंग करना है in the first orbit of the hydrogen atom, तो उसको आप क्या बोलते हो, तो ध्यान रखिएगा इसको अपन बोर मैग्नेटॉन बोलते हैं, राइट। तो सिंपल सा बेसिक डेफिनेशन से क्वेश्चन पूछ लिया आपसे कि बोर मैग्नेटॉन क्या होता है। Moving into the next question देखिएगा क्या पूछा गया, which one of the following material show hysteresis. Important question है, रिपीट हो सकता है question. Which one of the following material show करता है हिस्टीरियस। तो आपको पता है कि जो हिस्टीरियस लूप होता है वो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल की कैरेक्टरिस्टिक्स प्रॉपर्टी होता है, डायामैग्नेटिक मटेरियल शो नहीं करता है हिस्टीरियस लूप, पैरामैग्नेटिक मटेरियल भी शो नहीं करता है, एंटी फेरोमैग्नेटिक मटेरियल भी शो नहीं करता है। ये जो आपका हिस्टीरियस लूप होता है वो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल की प्रॉपर्टी होता है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे हिस्टीरियस लूप पे ही पूछा जा सकता है कि हिस्टीरियस जो कर्व होता है किस किस के बीच में रिलेशन होता है, राइट। तो ये ध्यान रखिएगा बी एच कर्व जिसको अपन बोलते हैं, राइट, एम आई के बीच में भी रिलेशन हो सकता है। सो these things be remember. उसके बाद में देखिएगा क्वेश्चन नंबर 26 क्या है, what is the maximum safe current that can be passed in a 10 K ohm.
Watt resistance, right. So आपको पता है, ये ध्यान में रखिएगा, देखो आपको रेजिस्टेंस की वैल्यू गिवन है यहाँ पे 10 kilo ohm, okay, and then आपको पावर गिवन है यहाँ पे 4 वोट, राइट। पावर गिवन है आपको, रेजिस्टेंस गिवन है, तो आपको एक फॉर्मूला पता है कि P equals to I square R होता है, राइट। पावर का जो फॉर्मूला होता है आई स्क्वायर आर होता है, V square by R भी इसी का फॉर्मूला होता है, V into आई भी इसी का फॉर्मूला होता है, राइट। तो आपसे पूछा गया है कि मैक्सिमम सेफ करंट कितनी हो सकती है। आपको रेजिस्टेंस गिवन है, पावर गिवन है, तो इस फॉर्मूले को यूज में लेके आप करंट फाइंड आउट कर सकते हो। तो सिंपल सा क्वेश्चन है। उसके बाद में देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया है, at a nodal point of an electrical circuit current of 1 ampere, 2 ampere and 3 ampere flowing away from the node and current of 2 ampere, 1 ampere and 1 ampere flowing toward the node, then the value of the current. तो सिंपल सा क्वेश्चन यहाँ पे किरचॉफ का फर्स्ट लॉ से पूछा गया है। किरचॉफ का जो फर्स्ट लॉ होता है, तो एक नेक्स्ट क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है कि किरचॉफ का फर्स्ट लॉ किसके कंजर्वेशन को फॉलो करता है। तो ये ध्यान रखिएगा, ये चार्ज कंजर्वेशन के लॉ के ऊपर बेस्ड होता है। बेसिकली आपको क्या गिवन है, यहाँ पे एक नोडल पॉइंट है, वहाँ से 2 एम्पियर की करंट आ रही है उसके अंदर, 1 एम्पियर की करंट इसके अंदर आ रही है एंड then 1 एम्पियर की करंट इसके अंदर आ रही है। और इस नोडल पॉइंट से बाहर की तरफ 1 एम्पियर की करंट जा रही है, 2 एम्पियर की करंट जा रही है, देन 3 एम्पियर की करंट जा रही है। सो किरचॉफ का लॉ क्या कहता है कि किसी भी नोडल पॉइंट पे इनकमिंग एंड आउटगोइंग जो करंट है उन सबका समेशन जो होता है वो जीरो होना चाहिए। तो इस फॉर्मूले को यूज करके आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। Moving into the next question देखिएगा क्या है, the resistance of an ideal potentiometer should be. तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पे आपसे पोटेंशियोमीटर के बारे में पूछा गया है। नेक्स्ट आपसे एमीटर के बारे में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, राइट। ध्यान रखिएगा एमीटर वोल्ट मीटर के बारे में भी क्वेश्चन बन सकता है कि रेजिस्टेंस एमीटर का कितना होता है, वोल्ट मीटर का कितना होता है, राइट। एंड किसको सीरीज में लगाते हैं, किसको पैरेलल में यूज में करते हैं, तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इसका आंसर ध्यान रखिएगा, the resistance of an ideal potentiometer is infinite होता है। ओके, सो इसका आंसर क्वेश्चन नंबर, इसका आंसर ऑप्शन नंबर 1 करेक्ट हो जाएगा। Moving into the next question देखिएगा क्या है, आपसे क्वेश्चन पूछा गया है question number 29, two coils with induce, two coils with inductance 4 henry. आपको इंडक्टेंस की वैल्यू गिवन है, टू कॉइल्स है, दोनों की जो इंडक्टेंस है वो 4 हेनरी है, राइट। एल वन की वैल्यू एंड एल टू की वैल्यू आपको 4 हेनरी गिवन है। Each are coupled in such a way that they yield a secondary leakage flux of 0.2 Henry. इनका जो रिजल्टेंट जो इंडक्टेंस है वो कितना है, 0.2 हेनरी है। इनका जो सेपरेट सेपरेट है वो 4 हेनरी 4 हेनरी है, और इस तरह से अरेंज है कि इनका जो रिजल्टेंट है वो 0.2 हेनरी। आपसे पूछा गया कि इनका कपलिंग कांस्टेंट कितना होगा। तो सिंपल सा क्वेश्चन आपका कपलिंग, कपलिंग कांस्टेंट के फॉर्मूले से क्वेश्चन पूछा गया है। ये फॉर्मूला आपको ध्यान में रखना है, जब भी कोई दो इंडक्टेंस को आप कपल करते हो तो उसका जो रिजल्टेंट होता है उसके लिए फॉर्मूला ध्यान में रखिएगा, L equals to L one plus S two plus two times K under root L one L two, जहां पे के जो है वो आपका कपलिंग कांस्टेंट है जिसकी वैल्यू आपसे यहाँ पे पूछी गई है, राइट। तो आपको एल वन की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है, एल टू की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है, एल की वैल्यू गिवन है, तो यहाँ से आप के की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हो। Okay, moving into the next question.
क्वेश्चन नंबर थर्टी देखिएगा क्या पूछा गया आपसे, which one of the following, which of the following works is not done by the transformer. Transformer के थ्रू इनमें से कौन सा वर्क नहीं किया जाता है? तो आंसर देखिएगा, इसमें ऑप्शंस गिवन है, to transfer AC power from one circuit to another, to in an unmatched source and load. Third option दिया हुआ है to increase the power in a circuit to other by its transfer, to reverse the polarity of voltage between two circuits. Okay, so ध्यान रखिएगा इनमें से आपसे क्वेश्चन क्या पूछा गया, इनमें से कौन सा ट्रांसफार्मर का काम नहीं होता है। तो ध्यान में रखिएगा जो ट्रांसफार्मर होता है वो पावर को इंक्रीज नहीं करता है, राइट। इसका आंसर गिवन है transformer does not increase the power of in a circuit to the other by its transfer. तो ये क्वेश्चन ध्यान रखिएगा, ट्रांसफार्मर पावर को इंक्रीज नहीं करता है, ट्रांसफार्मर जो होता है वो एसी पावर को एक सर्किट से दूसरे सर्किट में ट्रांसफर करता है और मैचिंग करता है अनमैच सोर्स के बीच में, देन पोलरिटी को भी रिवर्स कर देता है, बट इसका जो काम है पावर को इंक्रीज करना नहीं होता है। ओके, तो ये बेसिक कंसेप्ट ध्यान में रखिएगा। Moving into the question number thirty one देखिएगा क्या है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन आपसे पूछा गया by electrostatic induction we produce. Electrostatic induction से अपन क्या प्रोड्यूस करते हैं, राइट। तो ध्यान रखिएगा कि इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन होता है उससे अपन इक्वल एंड अपोजिट चार्ज को प्रोड्यूस करते हैं। ओके, तो इसका आंसर नंबर थ्री क्लियर हो जाएगा, इक्वल एंड अपोजिट चार्जेस को प्रोड्यूस करना होता है तो आप इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन का प्रिंसिपल काम में रहते हो। सिंपल सा कंसेप्ट है, ट्वेल्थ क्लास का जो एनसीईआरटी की जो बुक है उसका फर्स्ट वेरी फर्स्ट टॉपिक है इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोस्टैटिक इंडक्शन, तो वहां से आप पढ़ सकते हो इसको। ओके।